जैसी कृष्णा, हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे और अपनी अपनी गार्डनिंग में व्यस्त होंगे फ्रेंड्स, हम लोग स्प्रिंग सीजन जाने के बाद भी समर्ज आ गए है फिर भी गार्डनिंग में कुछ लोग कुछ काम निकलता ही रहता है तो आज जो काम में करने वाली हूँ या जो इस प्लांट के बारे में जानकारी देने वाली हूँ इस प्लांट का नाम है सिंगोनियम या एरोएट प्लांट्स बहुत ही बढ़िया और hardy plant होता है इसी के बारे में आज हम overall बात करेंगे इसको grow कैसे करना है इसको pot size कैसा चाहिए soil mix कैसी होनी चाहिए atmosphere कैसा चाहिए sunlight requirement क्या होनी चाहिए pest attack किस तरीके से होता है fertilizer के बारे में बात करेंगे इसे किस तरीके के fertilizer देख करके हम hold करके रख सकते है इस plant से हम डेरो plants कैसे बना सकते है तो पूरी जानकारी दूंगी वीडियो को पूरा देखेगा बिना skip किये और आप से एक छोटी से request है कि अगर आप मेरे चैनल पर new है तो प्लीज इसे by roots grow होते है उन plants को हम aeroid plants कहते है और बहुत ही खूबसूरत तरीके से यह plant grow होता है इसको propagate कैसे करना है उससे related वीडियो में ने अपने चैनल पर थोड़े ही समय पहले upload किया है तो अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो description box में मैं उसका link दे दूँगी तो singonium को किस तरीके से propagate करते हैं वो आपको पता चल जाएगा वहाँ से तो friends singonium plant बहुत ही बढ़िया hardy plant और एक money plant की तरह grow होने वाला plant है लेकिन फिर भी यह money plant से थोड़ा अलग है वो कैसे क्योंकि आप चाहें तो इस plant को बुशी बनाके एक ही जगे जैसे मैंने यहाँ पर इसमें pot में लगाया है तो यह बिल्कुल बुशी plant है यह अपने आप में ही बुशी हो रहा है money plant की तरह बेल की तरह नहीं चल रहा है अगर आपको इसे बेल की तरह चलाना है आप climb भी उसको करवा सकते हैं ने कि उसको ऊपर की तरफ चड़ा भी सकते हैं बहुत hardy plant है pot size की बात करें तो यह छोटे से 5 इंच के गमले से लेकर के 12 इंच तक के गमले में किसी भी तरीके के गमले में survive कर जाता है बहुत अच्छे से grow होता और यह एक indoor plant है इसे जाधा इसे जाधा direct sunlight की है जाधा दूप की ज़रूत नहीं होती है बस एक खुला open area होना चाहिए जहांपर हावा का हावा गमन हो और बहुत अच्छे तरीके से ग्रो कर सके तो pot size के बाद अब हम इसकी soil mix की बात करते हैं तो soil mix इसके लिए चाहिए well-drained soil अगर आप गमले में लगा रहे हैं तो well-drained का मतलब होता है अच्छे से पानी निकल जाए जिस मिट्टी में से ऐसी मिट्टी बनानी है porous मिट्टी जो की बहुत ही porous हो पानी डालते सीधे absorb कर ले और drain out भी कर दे इसके लिए आपको construction sand का यूज करना होगा बालूरेट और कंकर पत्थर भी आप उसमें मिट्टी में add कर सकते हैं आपको garden soil, गोबर का खाद और आप चाहे तो coco peat भी ले सकते हैं तीनों बराबर मात्रा में construction sand उसका एक जोथा ही हिस्सा लेना है आपको construction sand का और इसमें मिट्टी में mix करके fungicide ज़रूर add कीजी आप organic कर ली जाना चाहें तो दालचीनी या हरल्दी का powder आप इसमें add कर सकते हैं काली मिर्ची का powder भी आप add कर सकते हैं fungicide के तौर पे अगर आप ये चीज़ यूज़ नहीं करना चाहते हैं आपके पास नहीं है तो आप fungicide market में बहुत सारे available हैं कोई सबी सस्ता fungicide आप लाग करके यूज़ कर सकते हैं ट्राइकोडर्मा जो fungicide है वो organic है और वो आप गोबर का हाथ के साथ mix करके उसे एक दिन के लिए moist करके activate करके रखें फिर वो आप अपनी soil mix में add करें तो ट्राइकोडर्मा को activate करना पड़ता है उसके बाद ये देखिए ये bushy वाला singonium जो की मैंने इसको bushy बनाया है big size वाला singonium है इसको cutting करकर करके आप bushy बनायेगा इसको आप climb भी कर सकते हैं अगर इसे धूप नहीं मिलेगी न तो ये climb करने लग जाएगा और bell की तरह चलने लगेगा लेकिन अगर आप इसे sunlight में यह दो गंटे की या तीन गंटे की धूप इसे देने लग जाते है daily properly तो जैसी season change होता है इसका season आता है तो ये अपने आप में bushy होने लगता है और ये अपने आप ही grow हुआ है देखिए अभी मैं आपको बता रही हूँ ये दूप में रखा हुआ है शाम की तीन गंटे की इसके उपर sunlight आती है तो ये easily survive कर रहा है और अपने आप में bushy हो रहा है वरना ये इससे पहले climb कर रहा था देखिए मैंने यापर moss stick भी लगाया है ताकि ये climb करके जितनी moss stick है उतना grow कर सके खैर मुझे कोई फर्क नहीं पढ़ता चाहिए bushy बना रहा है या moss stick पर चाड़े अगर moss stick पर प्रॉपरली नहीं चड़ेगा bushy नहीं होगा तो मैं moss stick हटा दूँगी प्रेंट sunlight की requirement बता देती हूँ मैं आपको अभी मैंने बताया ही है कि इसे indirect sunlight चाहिए इसे direct sunlight की ज़रूरत नहीं होती है लेकिन हाँ अगर 2-3 घंटे की sunlight आप देते हैं दिसंबर जनवरी दिसंबर और जनवरी इन दोनों टाइम पर ये plant dormancy में जाता है इस समय इसके उपर कीडों का टेक ज़्यादा होता है कीडे यहने की white flies सफ़े सफ़ेद चिपचिपा एक कीडा होता है ऐसा लगता है जैसे रूई जैसा कीडा है वो इसके उपर जाकर के बैट जाता है और इसकी खूबसूरती को खराब करता है तो आप इसे पानी से भी wash करके हटा सकते हैं या neem oil का spray कर दीजिए तो उससे भी साफ हो जाएगा spray के उपर भी मैंने video बनाया है उसका link भी description box में में दूंगी वो भी आप spray इसके उपर कीजिएगा बहुत ही फायदे मन्द रहेगा फ्रेंड्स अब इसके fertilizer की बात करते हैं तो fertilizer आपको इस plant को कब कब देना है तो जैसे ही season change होता है उस समय आप इसे fertilizer दीजे लेकिन जब यह dormancy में जाता है December January में तब आपको इसको fertilizer नहीं देना है December January में आप बिल्कुल भी fertilizer मत कीजिए आप November में fertilizer देजीए उसके बाद February में fertilizer देजीए फिर July में fertilizer देजीए आप साल में तीन बार इसको fertilizer देगे fertilizer में क्या देना है वो है only compost cowden compost, kitchen compost या वami compost उस तीनों में से कोई एक, दो मुठी खाद देजीए अगर pot 8 inch का गमला है, काफी है इसके लिए ये पूरा season निकाल लेगा अच्छे से survive कर लेगा और अभी तो इसका growing period है तो friend इसका जो growing period है वो भी मैं आपको बता देती हूँ आप February, March, April, May, June, July, August, September, October नॉमबर तक इस plant को grow कर सकते हैं उसके बाद December, January में बिल्कुल भी इस plant को grow मत कीजेगा, ये नहीं होगा अगर फिर भी आप नहीं मानते हैं तो इसे पानी में propagate कीजेगा water में propagate करने से ये plant easily propagate हो जाता है और बहुत बढ़िया तरीके से grow करता है friends, इसको grow करने के बारे में मैं आपको जानकारी दे चुकी हूँ इससे related अगर आपको भी मुझसे और कोई जानकारी पाना चाहते हैं तो comment box में comment ज़रूर कीजेगा ये plant बहुत हाड़ी plant है आप अपने garden में ज़रूर लाएगा singonium एक best indoor plant है best air purifier plant है और इसको grow करने का जो जो भी तरीका था वो मैं अपने वीडियो में आपको बता चुकी हूँ और friends, ये जो plant है, वो आराम से फरवरी से लेके नवंबर तक आप grow कर सकते हैं और अभी इसका best growing period चल रहा है, तो ये बहुत सही मोका है, इस plant को grow करने का आप लाइए और फटाफट से grow कीजिए इससे related कोई और जानकारी चाहिए, तो आप मुझे comment बग में comment करके पूश सकते हैं, आप मुझे instagram पे भी follow कर सकते हैं, flowers and kitchen garden name से, I hope आज का ये वीडियो आपको पसंद आया हो पसंद आया है तो वीडियो को like कीजिए, share कीजिए मेरे चैनल पर नहीं होए तो subscribe जरू कीजिए bell icon और प्रप्रेस कीजिए, जिससे आने वाली वीडियो की notification आप तक directly पहुंचती रहे मिलते हैं next वीडियो में पर फिर किसी नहीं जानकारी के साथ तब तक के लिए बाई, टिक केर, जैसी क्रिशना